गुजरात बिजली विभाग में भरी जा रही है 800 पोस्ट। एग्जाम और इंटरव्यू के जरिए होगा selection. Gujarat State Electricity Corporation GSECL ने 800 पदों के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है। इसके तहत अप्रेंटिस के पदों की भर्ती की जानी है। योग्य कैंडिडेट ऑफिशियल वेबसाइट, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस पर जाकर ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन की प्रक्रिया 12 जुलाई 2022 तक चलेगी। आवश्यक योग्यता: कुल 800 पदों पर होने वाली भर्ती के लिए कैंडिडेट्स की योग्यता ITI और Equivalent होनी चाहिए। आयु सीमा: गुजरात राज्य बिजली निगम लिमिटेड इस भर्ती के लिए उम्मीदवार की आयु कम से कम 21 वर्ष और अधिक से अधिक 35 वर्ष के बीच होनी चाहिए। सिलेक्शन प्रोसेस: बिजली विभाग ने इन 800 पदों की भर्ती के लिए उम्मीदवार का चयन लिखित परीक्षा और इंटरव्यू में परफॉर्मेंस के आधार पर करने का निश्चय किया है। परीक्षा में 100 सवाल पूछे जाएंगे जो कि 1 अंक के होंगे और इसमें निगेटिव मार्किंग का भी प्रावधान रहेगा। इस बारे में और अधिक जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए ऑफिशियल नोटिफिकेशन के लिंक को जरूर देखें। हमारे चैनल पर आपको देश में निकलने वाली सभी सरकारी नौकरियों की जानकारी सबसे पहले मिलेगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपसे कोई भी अपॉर्चुनिटी छूट ना जाए। धन्यवाद।